तो गाईस आज की इस वीडियो के अंतर में आप लोगों को थमनेल बनाने का तीन ऐसा सिक्रेट टिरिक से बताने वाला हूँ जिस टिरिक से को अगर आप फॉलो करते हैं तो आपका थमनेल बहुत ही जायदा एट्रेक्टिव बनके तैयार होगा जिसके सामने भी आपका वीडियो जाएगा तो आपके वीडियो का थमनेल बनाने के लिए बताने वाला हूँ दोस्ता अगर आपके वीडियो का अंदर 10, 20, 30 वीउज आते हैं तो जो टिरिक से मैं भी आपको बताने वाला हूँ थमनेल बनाने का अगर आप इस टिरिक से को फॉलो करते हैं किलिक बेट थमनेल बनाते हैं तो फिर आपके वीडियो के अंदर बहुत ही जएदा वियूज आने वाला है यानि वियूज की और सब्सक्राइबर से की बारिश होने वाली है दोस्तर ध्यान दीजिए मैं आपको इस वीडियो के अंदर थमनेल बनाने के लिए नहीं जब भी आप थमनेल बनाएं तो थमनेल बनाने से पहले कुछ बातों का खयाल रखें जिसकी वुझा से आपका थमनेल किलिक बेट बनके तयार हो जाए तो दोस्त अगर आप भी किलिक बेट फुल एच्टी में और एट्रेक्टिव थमनेल बनाने के लिए सिखना चाते हैं तो बस आप इस वीडियो को एंडर तक देखते रहें दोस्त यह सब चीज़े आपको कोई भी बताने वाला नहीं है वीडियो अगर आपको पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप इस सेनल में पहली बनाए हैं तो इस सेनल को सब सब्सक्राइब करके भी बिल आइकल को प्रेस कर लेना तो चलिए दोस्त आज की इस एंटरेस्टिंग वीडियो को बिना किसी लीचे के बिना किसी इंटरो के शथार्ट कर लेते हैं जब भी आप thumbnail बनाने का इरादा करते हैं तो thumbnail बनाने से पहले आप तीन बातों को खयाल करते हुए चलेंगे उसके बाद में आप देखेंगे कि आपका thumbnail बहुत ही ज़दा attractive, full HD में और clickbait thumbnail बनके तैयार होगा तो चलें देख लेते हैं कि वो तीन कौन सी बात है जिसको आपको खयाल करते हुए चलना है तो पहला बात यह है कि जब भी आप thumbnail बनाते हैं तो आपने जिस टॉपिक पर वीडियो बनाया है सबसे पहले आप उस वीडियो को यूटूब पर आके सर्चा करेंगे ठीक है सर्चा करने के बाल में फिर आपके सामने में बहुत सरा वीडियो आ जाएगा फिर वहां पे आप देखना है कि उन सब वीडियो में से सबसे ज़यदा अच्छा thumbnail कौन सापको पसंद आ रहा है तो जौन सापको थमने में पसंद आ रहा है तो उसी तरह से आप भी बनाने की कोशिश कीजिए इसलिए कि देखिए अगर आपको वह थमने में पसंद आ रहा कि दूर से नज़र आ जए कि आपने ठमनेल के उपर में क्या लिक हैं जैसे कि देखिए मैं आपको समझाने के लिए सिर्फ एक दो बात बोल देता हूँ कि आपने जो fonde लिखा है fond का कलर white है और fonde के background का कलर black है तो कितना अच्छा लिए ना attractive दिखता है दूर सही नतर आजाता है लेकिन दोस्त अगर आपके फॉंड के कलर वाइट है और फॉंड के बेगरॉंड के कलर यलो है तो दोस्त आप दिखेंगे कि आपको जोने नजर भी नाएगा कि आपने क्या लिखका है समझ रहे ना यानि आप जो ऐसा है लिखेंगे थमिनल के उपर में कि दूर सही नजर आ जाए और जो है आप से जितना हो सके थमिनल के उपर में कम लिखेंगे ज्यादा आप ने लिखेंगे जैसे वह लिखेंगे सब्सक्राइब का अगर आप लिखेंगे कि इस वीडियो का अंद्र सब्सक्राइब किस तरह से बढ़ाते हैं आप इसी वीडियो को देखते रहिए तो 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 किया उता है कि धमियो के ओपर जो आपने लिखा है फॉरन पढ़ लेंगे और जो है आपके वीडियो पर किलिक भी कर देंगे अब तीसरी बात आपको खयार करते हों चलना है वह यह है कि अपनी थमनेर को फुल किस तरव से तयार करेंगे जब आप पिक्सर लेपर करते हैं किसा कटिक एक करने की किली मिलेगा जैसा कि आप यहां पे इसकी देख सकते हैं तो आप क्या करेंगे अल्टरा पर किलिक करके उसके बाद में जो है थमनेल को सेव करेंगे इस दिए क्या होगा कि आपको फुल मुझे जरूर बता देना तो चलिए दोस्त आज के लिए नहीं है अब हम आप से मिलते हैं अगले किसी एंटरेस्टिंग वीडियो में